कृष्ण भगवान मोर पंख क्यों धारण करते थे? वनवास के दौरान माता सीता जी को प्यास लगी। पानी की तलाश में राम जी चारों ओर देख रहे थे। उनको दूर दूर तक जंगल ही जंगल दिख रहा था, कहीं भी पानी नजर नहीं आ रहा था। कुदरत से प्रार्थना की, हे वन देवता, आसपास जहाँ कहीं पानी हो कृपया वहाँ जाने का मार्ग दिखाएं। तभी वहाँ एक मोर ने आकर श्री राम जी से कहा कि आगे थोड़ी दूर पर एक जलाशय है, चलिए मैं आपका पथ प्रदर्शक बनता हूँ, किंतु मार्ग में हमारी भूल चूक होने की संभावना है। श्री राम जी ने पूछा, वह क्यों? तब मोर ने उत्तर दिया कि मैं उड़ता हुआ जाऊंगा और आप चलते हुए आएंगे, इसलिए मैं मार्ग में अपना एक एक पंख बिखेरते हुए जाऊंगा। मेरे पंखों को देखते हुए आप और सीता माँ जलाशय तक आसानी से पहुंच जाएंगे। इस बात को हम सभी जानते हैं कि मोर के पंख एक निश्चित समय एवं विशेष ऋतु में ही गिरते हैं। अगर मोर असमय अपने पंखों को गिराएगा तो उसकी मृत्यु हो सकती है। प्रभु श्री राम की सहायता करने में उस मोर को अपने प्राण गंवाने पड़े। बाद में जब मोर अपनी अंतिम सांस ले रहा था, उसने मन में सोचा कि मैं कितना भाग्यशाली हूँ कि सारे संसार की प्यास बुझाने वाले की प्यास बुझाने का परम सौभाग्य मुझे प्राप्त हुआ। मेरा जीवन धन्य हो गया। अब मेरी कोई भी इच्छा शेष नहीं रह गई। उसकी यह दशा देखकर श्री राम ने मयूर से कहा कि तुमने अपने पंख बिखेर कर मुझ पर जो ऋण चढ़ाया है, मैं उस ऋण को अगले जन्म में अवश्य चुकाऊंगा, तुम्हारे पंख को अपने सिर पर धारण करके। यही कारण था प्रभु ने कृष्ण रूप में मोर पंख को हमेशा शिरोधार्य करके अपना वचन पूरा किया। इसका तात्पर्य यही है कि अगर भगवान को ऋण उतारने के लिए पुनः जन्म लेना पड़ता है तो हम सब तो साधारण मनुष्य हैं, ना जाने हम पर किस किस का ऋण चढ़ा होगा। उसे उतारने के लिए हमें तो कई जन्म भी कम पड़ जाएंगे। ऐसी ही और वीडियोस के लिए चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।